हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sleepy classes में। दोस्तों अपने Crash Course को YouTube पर चल रहा है जो Crash Course, उसको आगे बढ़ाते हैं। एंड दोस्तों आज Crash Course में हम कवर करते हैं पेपर टू। ठीक है, एक दिन पेपर वन, एक दिन पेपर टू। ठीक, अगर आप इसको साथ साथ देख रहे हैं, जैसे अभी हम चला इसको दो हज़ार इक्कीस में चला रहे हैं, तो फ्राइडेज को दोस्तों हम पेपर वन कवर करेंगे। टॉपिक्स मैंने आपको जो पहले बताया था schedule, and Saturdays are for paper two. ठीक है, आठ हफ्ते में हम मैं आपको सिर्फ रैपिड कवरेज देना चाहता हूं ऑफ वेरियस टॉपिक्स। हमने इसका डे वन चलाया, बहुत ही बढ़िया रिस्पांस है बच्चों ने। वहां पर जो नीचे मैंने उनको कुछ क्वेश्चन भी अंत में पूछे थे, जिसका मैं आंसर नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा। पेपर वन में जो सवाल पूछा जाएगा उसका क्लास पेपर वन की नेक्स्ट क्लास में होगा। जैसे हमने chapter one and chapter two cover किए, नेक्स्ट हम चैप्टर थ्री कवर करेंगे नेक्स्ट वीक, एंड then उसमें मैं आपको जो चैप्टर वन टू के जो सवाल थे वो बताऊंगा। सिमिलरली यहाँ पर हम पेपर टू में आज हम कवर करने वाले हैं A one and A two. आपको इस पर्टिकुलर Crash Course के थ्रू थोड़ा आइडिया भी मिलेगा कि किस तरह से हम एक एक सिलेबस के टॉपिक को कवर कर सकते हैं एंड डिटेल में जा सकते हैं। कोई भी टॉपिक छोड़िएगा मत please, it's a request. And A one A two cover करेंगे आज, एंड मैं आपको यहाँ पर अंत में क्वेश्चन भी दूंगा जो हम पेपर टू के अपने नेक्स्ट जो लेक्चर है जिसमें हम B one and B two की बात करने वाले हैं वो हम उसमें कवर करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो मैं अज्यूम कर रहा हूं कि आप सब लोग तैयार हैं एंड मैं भी तैयार। तो चलिए पेपर टू शुरू करते हैं। हम यहाँ पर जो वीडियोस देखने वाले हैं अभी, जो हम यहाँ पे मैं आपको मैं कंटेंट बताने वाला हूँ, ये दोस्तों सभी का जो सारा का सारा कंटेंट हमने शेयर किया हुआ है यूट्यूब पर। एंड अगर उसके बियॉन्ड अगर कोई लग रहा है मुझे कोई रेलिवेंट और चीज़ है आपको देखनी चाहिए, कोई पर्टिकुलर सोर्स पढ़ना चाहिए, definitely I let you know at the end of the video. अंत में मैं आपको क्वेश्चन भी बताऊंगा जो हमने डिस्कस करना है नेक्स्ट वीक। ठीक है, आप नीचे कॉमेंट्स में बताएंगे मुझे उसका आंसर। ठीक है, सरल प्रोजेक्ट है बिल्कुल कि मैं आपको रैपिडली सिलेबस के बारे में बताऊंगा कि हमें जो सिलेबस देखना है, अगर आप जो इस साल का मेंस लिखने जा रहे हैं या फिर आप ओवरऑल चाहते हैं बहुत रैपिडली सिलेबस कवर करना, तो आपको ये सभी के सभी जो मैं यहाँ पे टॉपिक्स जो नीचे दिए हैं वो एक एक टॉपिक पर आपको वीडियो भी लगा हुआ है, देखिए। नीचे सोर्स दिए हैं, सोर्स में कुछ पढ़ना चाहते हैं पढ़िए, एंड एक क्वेश्चन दूंगा मैं, क्वेश्चन आप उसको अटेम्प्ट कीजिए, नीचे कॉमेंट बॉक्स में आप उसके आंसर बना के डालिए। अगर अच्छा आंसर हुआ तो I will also share it in the next video. ठीक है दोस्तों, चलिए ए वन दोस्तों पेपर जो हमारे टू की शुरुआत होती है उसमें टॉपिक्स तीन पार्ट्स में डिवाइडेड हैं, ए बी एंड सी। ठीक है, ए में दो टॉपिक्स हैं, A one and A two, B में आगे फर्दर छह टॉपिक्स हैं, सी में सात टॉपिक्स हैं। Getting it? तो ए बी एंड सी में हमारा पेपर टू डिवाइडेड, ए में वन एंड टू है, बी में one two three four five six है एंड सी में सेवन तक है। ठीक है, सात और छह तेरह और दो पंद्रह, पंद्रह टोटल ब्रॉडर टॉपिक्स हैं। कुछ छोटे हैं, कुछ बड़े हैं, कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट, कुछ कम इंपॉर्टेंट, कोई ज्यादा बार पूछे जाते हैं, कोई रिलेटिवली कम बार पूछे गए हैं। ठीक है, तो इसीलिए accordingly A one A two बहुत मेरे मानने में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हर साल आपको कंपल्सरी क्वेश्चंस में जो हमारे मेंस में कंपल्सरी क्वेश्चंस है वहां पर एक सवाल नजर आएगा। मैं आपको इसका कंपाइलेशन भी हम इसके लिए बना रहे हैं, आपकी जो पास्ट ईयर क्वेश्चंस की टॉपिक वाइज कंपाइलेशन भी मैं आपके साथ बहुत जल्द शेयर करूंगा, आप उसको देखिए। पेपर वन की compilation has already been shared, it is available on our website, ठीक है। डाउनलोड्स में सोशियोलॉजी में जाके देखिए आप, आपको वहां पर segregated, now you need not buy any ten year etcetera, आपको सेग्रीगेटेड क्वेश्चन वहां पे बैंक लगा दिया आपके लिए। एंड बहुत रैपिडली हम जो ट्राई कर रहे हैं, हमारे वेरियस कोर्सेज होते हैं जो पेड कोर्सेज होते हैं जहां पे हम क्वेश्चन आंसर के थ्रू अपना क्रैश कवर करते हैं रैपिडली, वहां पर हम कोशिश कर रहे हैं कि हम पास्ट ईयर क्वेश्चंस जितना ज्यादा हो सके उतना डिस्कस करें। इवन कि यूट्यूब पर भी हम कुछ कुछ सवाल डिस्कस करते जा रहे हैं ताकि बच्चों को कम से कम हम शुरुआत करवा सकें एंड बच्चे कम से कम थोड़ा एक इनिशिएट हो जाएं कि यस हमें ऐसे कुछ आंसर बनाने हैं, तो मैं कुछ खुद से रिसर्च करूं, गूगल करूं, कुछ नोट्स पढ़ूं एंड अकॉर्डिंगली मैं आंसर बनाऊं, ठीक है। तो चलिए ए वन में तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, तीन थिंकर हैं, उनके तीन जो ब्रॉडर विचारधाराएं। जी एस घुरे जी की बात की जाती है जिन्होंने इंडोलॉजी के ऊपर जो रिसर्च करी, भारतीय समाज को समझने की कोशिश करी। Then M N Srinivas, M N S के नाम से जाने गए एंड इन्होंने कहा स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म क्या होता है। Then A R Desai Marxist approach अपनाकर भारतीय समाज को समझने की कोशिश करी। तीन इंपॉर्टेंट चीजें, ठीक है। नाइंटी एट्थ नंबर वीडियो से यहां पर कहानी शुरू होती है जब हम जी एस घुरे को डिस्कस करते हैं कि क्या होती है इंडोलॉजी एंड इंडोलॉजी के बारे में बिल्कुल जो हम ब्रॉडर ज्ञान हमें चाहिए एग्जाम पर्सपेक्टिव से, एग्जाम में सवाल आपके क्रैक होंगे यहां पर, ठीक है। जो वीडियो का लिंक भी लगा दिया है और ये सभी जो पीडीएफ्स एटसेट्रा हमारे सभी हमारे एक हमारा जो दोस्तों हमारा जो प्लेटफॉर्म भी है sleepy classes का, हमारा एक प्लेटफॉर्म है। प्लेटफॉर्म मतलब जहां पर हम एक सेग्रीगेटेड, देखो यूट्यूब पर अगर मुझे कोई पीडीएफ अगर कोई शेयर करना है मैं नहीं कर पाऊंगा ना, मुझे वेबसाइट पर डालना पड़ेगा, तो इसलिए हमारा प्लेटफॉर्म भी है sleepy classes का, जो उसका लिंक होता है जैसे courses dot sleepy classes dot com, वरना वेबसाइट पर जाएंगे sleepy classes डॉट कॉम, वहां पर आपको टॉप पर जैसे लगा हुआ दिखेगा लॉगिन का बटन, ठीक है। लॉगिन करेंगे आप, वहां पर रजिस्टर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपने पहले नहीं किया तो रजिस्टर कीजिए। वहां पर फ्री कोर्सेज हैं, बहुत सारे फ्री कोर्सेज, उनके साथ एसोसिएटेड उनकी पीडीएफ्स, जैसे हमारे बहुत सारे इनिशिएटिव्स आते रहते हैं टाइम एंड अगेन, कोई प्रीलिम्स के लिए, कोई मेंस के लिए, ऑप्शनल के लिए, सी सैट के लिए, जो बहुत सारे फ्री इनिशिएटिव्स हैं जो अपने आप में बहुत हॉलिस्टिक कोर्सेज हैं, ठीक है। इतने सारे बच्चे अब जो रैंक निकालते जा रहे हैं वो हमारे कोर्सेज के बारे में मेंशन करते हैं कि मैंने वहां से पढ़ा फ्री में, वहां से पढ़ा फ्री में। पेड कोर्सेज में बच्चे भी रहते हैं डेफिनेटली, लेकिन फ्री वाले भी बहुत ज्यादा यूज कर रहे हैं। इसलिए पेड में आने से पहले अगर आप फ्री देखेंगे आपको बहुत आइडिया मिलने वाला है कि किस लेवल पे तैयारी करने की रिक्वायरमेंट है। ओके, ठीक है, तो आप वहां जाकर रजिस्टर करेंगे, वहां पे प्लेटफॉर्म पे भी हमने ये सोशो का कोर्स जो क्रैश कोर्स लगा दिया है विद वहां पे पीडीएफ साथ में आपको मिलता रहेगा। रजिस्टर कीजिए, लॉग इन कीजिए, आराम से वहां पर अपने जो एंजॉय कीजिए एंड पीडीएफ को पढ़िए एंड अकॉर्डिंगली अपने प्रोसेस को आगे चलाइए। ओके, तो इंडोलॉजी ये लेक्चर भी वैसे लगा हुआ है, यूट्यूब का लेक्चर है, ठीक है। नाइंटी एट्थ नंबर लेक्चर है यूट्यूब की हमारी प्लेलिस्ट में, नाइंटी एट से शुरू कीजिए आज। एंड then Indology के बारे में और बात करेंगे कि कंटेम्प्ररी आज के जमाने में इंडोलॉजी का वैसे जो दोस्तों वैसे ब्रॉडर मतलब क्या होता है, भारत की स्टडी, इंडो है ना। एंड जो लॉजी का मतलब पढ़ाई करना, स्टडी करना, एंड एक तरह से देखें लॉजिकली स्टडी करना, रैशनली पढ़ाई करना, ठीक है। तो भारत के समाज की स्टडी थी कि भारत ऐसे माना गया था, भारत एक यूनिक कंट्री है, इसका यूनिक कल्चर है और इसको यूनिक तरह से समझना चाहिए। हम वेस्टर्न मॉडल्स को लगाकर देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं भारतीय किताबों को, भारतीय एंशिएंट टेक्स्ट को, तो हम नहीं समझ पाएंगे। भारत एक यूनिक समाज है, ठीक है। तो इंडोलॉजी उसी पर स्थापित है। एंड इंडोलॉजी ऐसे जैसे अगर मैं बताऊं तो ऐसे जैसे इजिप्ट के बारे में स्टडी होती है, इजिप्ट एक यूनिक समाज है, इजिप्टोलॉजी कहा जाता है उसे। जापान के बारे में स्टडी होती है कि जापान एक यूनिक समाज है, जापानोलॉजी कहा जाता है उसे। Getting it. तो कुछ कुछ ऐसे यूनिक जो माने जाते हैं, जो ब्रॉडर की ऐसे जो यूनिक तरह की सोसाइटीज हैं उनकी स्टडी की जाती है अलग तरह से। जैसे भारतीय स्टडी भी है, उसको इंडोलॉजी कहा जाता है। Not exactly Indian, पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट, आसपास की कंट्रीज को भी मिलाकर, क्योंकि कल्चर की बात हो रही है। तो कि वो उसमें बात की जाती है कि हम एंशिएंट टेक्स्ट्स को उठाएं अगर, एंड एंशिएंट टेक्स्ट के बियॉन्ड जाकर अगर हम देखें कि हमारे जो ओवरऑल अगर आज के समाज में जो इंपॉर्टेंट, जैसे अगर सिंपल आप देखिए आज का अगर आप न्यूज़पेपर पढ़िए, वो क्या जो जैसे न्यूज़पेपर की सेटिंग है, न्यूज़पेपर में जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपको दिखाई देती हैं, कुछ खबरें दिखाई देती हैं, आपको लगता है मोर और लेस सिमिलर होंगी कि let's say America के न्यूज़पेपर में कि जैसे कि इतनी ही पॉलिटिक्स की खबरें होंगी, या फिर अगर मैं आपको एग्जाम्पल लेके बताऊं कि अगर हम बात करें कि रेप केसेस की बात हो रही है, या फिर किसी कास्ट में किसी पे बहुत अत्याचार हो गया, क्या आपको लगता है कि अमेरिका के न्यूज़ में ऐसे अखबारों में या फिर यू के के अखबार में, स्वीडन के अखबार में आपको लगता है ऐसी खबरें कितनी होती होंगी? तो इसलिए भारतीय समाज अगर हमें आज की तरह से देखना है तो हमें आज की जो किताबें, आज के टेक्स्ट उठाकर देखें तो उसमें क्या नजर आ रहा है, तो हम कंटेम्प्ररी आज के समाज में हम इंडोलॉजी को समझना शुरू करते हैं। एंड कुछ रिसेंट इंडोलॉजिस्ट भी हैं जो कुछ नए तरह से भी चाहते हैं एंशिएंट टेक्स्ट को भी देखना, ठीक है, नई नई तरह की जो कुछ जो रिसर्च चलती रहती है, तो इसलिए कंटेम्प्रेरी टाइम्स वाला वीडियो भी आप देख लीजिएगा। मेरे मानने में आपके जो इंडोलॉजी वैसे भी आप पढ़ते हैं उसमें भी आपका एक लेवल एक्स्ट्रा ऐड हो जाता है कि हम आज के जमाने की बात भी सर कर रहे हैं, ठीक है। ओके, then जो लेक्चर नंबर सौ, उसमें हम एम एन श्रीनिवास की बात शुरू करते हैं दोस्तों। एम एन श्रीनिवास जिन्होंने हमारे देश में स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म, बिल्कुल सरल शब्दों में समझाऊं आपको स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म होता क्या है कि वो ऐसे देखो, जो स्ट्रक्चरल फंक्शनलिस्ट होते हैं, पहली बात तो है कि वो मानते हैं कि पूरा का पूरा समाज है एक स्ट्रक्चर में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। There is a structure to entire society. एक आम इंसान को शायद वो ना नजर आए, सोशियोलॉजिस्ट को ज्यादा नजर आएगा कि ठीक है कुछ भी हो सकता है वो स्ट्रक्चर, ठीक है, उसके हिसाब से मान लीजिए कि एक स्ट्रक्चर ऐसा भी पॉसिबल है कि हमारे देश में जैसे जो जितने एज वाइज देखें अगर, तो एज वाइज जो लोग हैं उनको ज़्यादा सम्मान जो सम्मान दिया जाता है, उनको ज़्यादा इज्जत मिलती है। जो ऊंचे जो ओहदे होते हैं वहां पर भी हायर पोजीशन पर उनको बिठाया जाता है। स्ट्रक्चर ऐसे भी बन जाता है, एज ओरिएंटेड स्ट्रक्चरेशन भी हम कर सकते हैं अपने समाज की, मल्टीपल तरह से हो सकता है। अभी अचीवमेंट ओरिएंटेड हो रहा है, कभी कास्ट ओरिएंटेड भी हो सकता है, है ना। तो स्ट्रक्चर कैसे बनाएंगे समाज का, ये अगर आप ऐसा मानते हैं कि समाज में there is a structure, ठीक है, पैसे के हिसाब से स्ट्रक्चर बन सकता है, तो येस, एंड उस स्ट्रक्चर का कोई फंक्शन है, ठीक है, वो फंक्शन कोई सर्व कर रहा है तभी वो एग्जिस्ट करता है स्ट्रक्चर। अगर वो फंक्शन सर्व नहीं कर रहा होता शायद वो चला जाता, शायद वो किसी का फायदा नहीं पहुंचा रहा होता या फिर ओवरऑल सभी को बेनिफिट नहीं दे रहा होता, तो वो एग्जिस्ट नहीं कर पाता। इसलिए स्ट्रक्चर वो एग्जिस्ट इसलिए कर रहा है क्योंकि it is performing a function, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर फंक्शन is broader, इस आइडिया से इत्तेफाक रखते हैं, they agree with this particular principle that there exists a structure which is performing certain functions, ठीक है। तो एम एन श्रीनिवास भी भारतीय समाज को चाहते हैं वैसे ही समझना, एंड वो उसको उस पर्सपेक्टिव से देखना चाहते हैं। देखो हर इंसान, देखो आप भी ना अगर थिंकर बन जाएं, आप भी हो सकता है कि आप, आपका देखने का नजरिया कुछ और हो, आप भी थिंकर बन के आप किताबें पब्लिश कर सकते हैं। ऐसे ही श्रीनिवास जी ने कुछ समझा समाज को, रिसर्च करी, वेरियस विलेजेस में गए, ठीक है। तो <clears throat> कोई जैसे जो अगर हम देखते हैं आगे जो <clears throat> हमारे जैसे थिंकर्स हैं, पर्टिकुलरली कोई श्रीपुरम विलेज गया है ना, ऐसे ऐसे आपको नाम लिख के पूछा जाता है कि श्रीपुरम विलेज में कौन गया। बताइए दोस्तों, श्रीपुरम विलेज की स्टडी किसकी है, UPSC पूछ चुका है, ठीक है। ऐसे जाके स्टडी करते हैं, समाज को देखते हैं, विलेजेस में देखते हैं, वहां बहुत बहुत देर बैठे रहते हैं, तो थिंकर लोग तो ऐसे काम करते हैं, ठीक है। तो इसीलिए एम एन श्रीनिवास का जो पर्सपेक्टिव है that is structural functionalism. And structural functionalism पढ़ लेना इनफ नहीं है, उसमें कमियां क्या हैं, इस हम अगर इस तरह से भारतीय समाज को देखते हैं तो उसमें कुछ कमियां भी तो होनी है ना, जो होंगी ही, हमें उसके बारे में पता होना चाहिए। तो क्रिटिसिज्म, वो भी एक लेक्चर अवेलेबल है यहाँ पर, रैपिडली, बस बिल्कुल क्विक रैपिडली कवर कीजिए, लिंक लगे हुए हैं, लिंक पे क्लिक करते रहिए, इस PDF को डाउनलोड कीजिए, लिंक लगे हुए हैं। एंड then A R Desai की बात होती है, नेक्स्ट हमारे थिंकर हैं, मार्क्सिस्ट तरीके से भारतीय समाज को समझने का तरीका, ठीक है। मार्क्सिस्ट तरीके से कि कुछ लोग होते हैं हैव्स, कुछ have nots, है ना, तो <clears throat> किसी के पास रिसोर्सेज हैं, किसी के पास नहीं है, एंड जो रिसोर्सेज हैं वो पर्टिकुलरली पूरा का पूरा कल्चर सेट कर रहे हैं, पूरे के पूरे वो रिसोर्सेज को ऐसे यूटिलाइज कर रहे हैं कि जिनके पास रिसोर्सेज नहीं है उनको चीजें हमेशा कमी रहती है, ठीक है। तो इसके बारे में बात है लेक्चर नंबर एक सौ दो, इसके बारे में आप जानें, इसके बारे में पढ़ें। एंड उसके बाद एक और पर्टिकुलर चीज कि एक और लेक्चर है यहाँ पर, अभी जैसे आज सच देखेंगे ना, अभी पूरी सीरीज में चल रहा है, इस सीरीज में नहीं है, मैं अब इसको डाल दूंगा। हमारे जो जो यूट्यूब पे ना आप देखेंगे जाके सोशियोलॉजी का टैब है प्लेलिस्ट में, सोशियोलॉजी के जो टैब्स हैं यूट्यूब की प्लेलिस्ट में, वहां पर सोशियोलॉजी के पेपर वन अलग किया है, पेपर टू, कुछ हमारे ऐसे value added quick revision series हमने अलग बनाया था, जो कुछ नए नए जो आइडियाज बच्चों की हेल्प करने के लिए हमने यूट्यूब पर डाल दिए थे, ठीक है। तो वहां पे idea of Marxist approach study India, उसमें मार्क्सिस्ट अप्रोच को लेके और है ना, ए आर देसाई अकेले मार्क्सिस्ट नहीं रहे, और भी मार्क्सिस्ट लोग रहे हमारे देश में। ये UPSC ने हाल ही में दो हज़ार उन्नीस या बीस में ये सवाल भी पूछा था, इस पर्टिकुलर वीडियो से ये सॉल्व हो जाता था, ठीक है। तो इसीलिए मैं चाह रहा हूं कि आप ये वीडियो को भी देखें, हमारे जब चैनल पे अवेलेबल है, why not. And then A one का हमने कंप्लीट पूरा का पूरा, अगर आप चाहते हैं एक सीरीज में जाकर देख लेना, तो ए वन का कंप्लीट भी यहाँ पर एक हमारा लेक्चर अवेलेबल, आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। ओके, then बात करते हैं अब ए टू की।
दोस्तों ए टू एक एक ऐसा ब्रॉडर टॉपिक है, चीज़ें थोड़ी सी इंटरमिंगल्ड ही हैं। हम भारतीय समाज को समझ रहे थे पहले ए वन में कि भारतीय समाज कैसे ऑर्गेनाइज्ड है, भारतीय समाज के बारे में कि अच्छा कौन से कौन से थिंकर्स ने कैसे कैसे समझा। कोई कह रहे हैं कि सर हमें ऐतिहासिक टेक्स्ट देख के ही भारतीय समाज को समझना चाहिए, कोई कह रहे हैं नहीं सर कि स्ट्रक्चर देखते हैं क्या फंक्शन सर्व कर रहा है उसके हिसाब से देखते हैं। तीसरा कहता है नहीं सर ऐसा भी नहीं देख सकते, हम देखना चाहिए कि किसी के पास रिसोर्सेज हैं किसी के पास रिसोर्सेज नहीं है, मार्क्सिस्ट तरह से समझते हैं भारतीय समाज को, ऐसा अभी तक किसी ने नहीं समझा। ठीक है, तीन अलग लोग, तीन अलग विचारधाराएं, तीन अलग तरह से भारत को वो इमेजिन करते हैं। लेकिन उसके बाद वो कह रहे हैं कि सर हमारे देश में ना कॉलोनियल रूल आया, ठीक है, जो अंग्रेजों ने हम पे शासन किया, उसका हमारी समाज पर, हमारी सोसाइटी पर बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ा। हम जिस तरह से एग्जिस्ट करते थे अभी कंप्लीटली वैसे एग्जिस्ट नहीं करते, हम पर वेस्टर्न आइडियाज का, ब्रिटिश आइडियाज का बहुत प्रभाव पड़ा, हमारा समाज चेंज हो गया। आप इमेजिन कीजिए ना कि अगर आप मान लीजिए आपके पास टाइम ट्रेवल की मशीन हो, आप तीन सौ चार सौ साल चले जाएं पीछे, सोलह सौ सत्रह सौ की उसमें आ जाएं आप जो सदी में, किसी को पता भी नहीं होगा दुनिया में इंग्लिश कोई लैंग्वेज है, है ना, पता होगा मुट्ठी भर लोगों को शायद, बहुत जो ट्रेवल करते होंगे, अदरवाइज इंग्लिश लैंग्वेज किसी को नहीं पता था। आज हमारे देश में हम सब कुछ जो पढ़ लिख रहे हैं ये वाला सब इंग्लिश में है। कितना कितना ज्यादा प्रभाव है। जो सत्रह सौ पचास में आप हैं और सौ साल, डेढ़ सौ दो सौ साल बाद आए, उन्नीस सौ पचास में आप आए, सत्रह सौ पचास में किसी को इंग्लिश का ई भी नहीं पता, एंड उन्नीस सौ पचास में suddenly everybody now knows English, not everybody, you getting it, कि एक इंपॉर्टेंट एक मीडियम बन गया, देश का सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट भी इंग्लिश में लिखा गया। ठीक है, तो गेटिंग it की प्रभाव कि हमारे भारतीय समाज पर प्रभाव तो हुआ ना अंग्रेजी वैल्यूज का, तो <clears throat> अंग्रेजी जो हुकूमत का, तो इसीलिए उसको समझना भी जरूरी है। तो उसी के लिए हमारा जो नेक्स्ट हमारा ए टू रहता है वही है कॉलोनियल रूल का हम हमारे भारतीय समाज पर क्या प्रभाव रहा। ठीक है, तो उसमें हम पहले समझते हैं कि ना भारतीय जो नेशनलिज्म था, जो आज़ादी की जंग थी, उसका सोशल बैकग्राउंड क्या है। ठीक है, सोशल बैकग्राउंड जानते हैं उसका कि उसमें वेरियस कास्ट्स का क्या रोल रहा, वेरियस वर्कर्स ने क्या किया, विमेन का कॉन्ट्रीब्यूशन, है ना, ऐसे उस तरह से देख सकते हैं, मल्टीपल तरह से आप इसको इमेजिन कर सकते हैं सोशल बैकग्राउंड में कि जो कुछ लोग ऐसे थे वो कह रहे थे कि जो हमारा पहले वाला भारत था जिसको हम हिंदू राष्ट्र कह सकते हैं उसकी स्थापना करनी चाहिए। दूसरे कहने कि नहीं हमें मॉडर्न देश बनाना चाहिए, ठीक है, सेकुलर वैल्यूज पर। कोई और कह रहा है कि हमें मिक्सचर बनाना चाहिए, कोई कह रहा है कि नहीं मार्क्सिस्ट आइडियाज हैं, मार्क्सिस्ट आइडियाज में देखें किसी के पास रिसोर्सेज रह जाएंगे कोई नहीं, हमें इक्वालिटी के बेसिस पर बनाना चाहिए। मल्टीपल तरह के लोग, सोशल बैकग्राउंड इसलिए देखें बहुत डाइवर्स है, ठीक है, बहुत डाइवर्स सोशल बैकग्राउंड है। आजाद भारत की वो अलग तरह से चाहते थे पहचान बनाना, तो इसीलिए हमें इसको जानना भी जरूरी है। ओके, then वो कहने कि भारतीय जो ट्रेडिशन था कैसे मॉडर्नाइज हुआ, ठीक है, अंग्रेजों के आने से कैसे मॉडर्नाइज हुआ, वैल्यूज कैसे बदली, खाना पीना, वेशभूषा, लैंग्वेज एटसेट्रा, क्या क्या प्रभाव रहे इस पर। जो सबसे ही इंपॉर्टेंट जो वर्क है वो है योगेंद्र सिंह जी का, रिसेंटली ही उनका देहांत हुआ था, कुछ अभी शायद जो कोविड के दौरान ही हुआ था शायद, मतलब not because of Covid I guess, but लेकिन because of other reasons, because of age I guess, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इन पर हमने पोस्ट भी लिखा था। योगेंद्र सिंह जी एक हमारे देश के one of the top sociologists ever, ठीक है। उन्होंने जो एक मॉडल भी दिया कि भारतीय समाज कैसे मॉडर्नाइज हुआ, तो उसको भी हम पढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट है, जगह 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 बार बार डिस्कस करते हैं हम। एंड then कुछ प्रोटेस्ट मूवमेंट रही हमारे देश में कॉलोनियल पीरियड में, आपको पूछी जाती हैं जनरली हिस्ट्री में, आप जो अपने जी एस में प्रिपेयर करते हैं आपको आपको सोचनी पड़ती है। एंड then ये इसमें से जो बॉरोड कंटेंट है उसको हम इसमें अप्लाई करते हैं। फॉर एग्जाम्पल पूछ लिया गया चंपारण के बारे में, कभी तेभागा तेभागा के बारे में पूछ लेते हैं। तो ऐसा हमें पूरी लिस्ट बना के हम यहाँ तैयार नहीं करनी चाहिए, हमें आइडियली हिस्ट्री से बोरो करते हैं, लेकिन ये वाले मॉडल्स निकालकर हम इसमें अप्लाई कर लेते हैं कि इसका क्या रहा। अच्छा, तेभागा में जो किसान मूवमेंट थी, जो पेजेंट मूवमेंट थी, एंड जैसे चंपारण में किसी और तरह की मूवमेंट एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है। तो then social reform movements भी रहती हैं देश में, जो कि अगेन ये दो पर्टिकुलर टॉपिक्स हैं, हमें हिस्ट्री से बोरो करने चाहिए एंड हिस्ट्री से बोरो करके अकॉर्डिंगली हम एक एग्जॉस्टिव लिस्ट बना लो आप सात आठ दस चीज़ों की, इंपॉर्टेंट रिफॉर्म मूवमेंट्स की, इंपॉर्टेंट प्रोटेस्ट की, तो एंड उस पर हम अपने ए और बी में जो हम पढ़ेंगे उसको अप्लाई कर देंगे, ठीक है, वो मॉडल्स को, ठीक है, योगेंद्र सिंह के मॉडल को अप्लाई कर दो एटसेट्रा। अच्छे आंसर बना सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा भी, ओके, ठीक है। Then हम आगे बढ़ते हैं यहाँ पर जो कौन से कौन से लेक्चर हैं, लेक्चर नंबर एक सौ चार जिसमें हम social background of Indian nationalism exhaustive lecture, modernization of Indian tradition exhaustive lecture. Then उसके बाद एक हमने वही क्विक रिवीजन सीरीज वाली आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, आप देखेंगे फीचर्स ऑफ हिंदू कल्चर, ठीक है, जिसमें हिंदू कल्चर के फीचर्स क्या हैं, H C H T model भी वहां पे दिया आपको रटने के लिए, आराम से रट सकते हैं। एंड मैंने नहीं लिखा ये ये किताबों से ही हमने बोरो किया, मेरा खुद का नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए again H C H T model borrow कीजिए, हिंदू कल्चर के बारे में पढ़िए, ठीक है, कि जिसमें होलिज्म एंड then वहां पर बात करते हैं कि किस तरह से ट्रांसेंडेंस की बात हो रही है एटसेट्रा, ठीक है। तो मैं हायरार्की, ये पर्टिकुलर चीज़, कंटिन्यूटी, तो ये इसको आप जाके देखेंगे तभी आपको याद होगा, मेरे ऐसे बताने से एक सेकंड में सुन लेंगे, कुछ याद नहीं होने वाला, तो जाके लेक्चर ही थोड़ा सा देखना पड़ेगा, क्विक लेक्चर है, देखिए फटाफट से। एंड then उसके बाद ये अगर हम चीज़ें करते हैं तो नेक्स्ट क्लास में आप क्वेश्चन के लिए हो जाएंगे तैयार। नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन आपसे मैं यही चाहता हूं पूछना कि अकाउंट दीजिए राणाजीत गुहा की अप्रोच थी जो सब ऑल्टर्न क्लास को लेके। आप कहेंगे सर ये क्या पूछ लिया आपने इतना हैवी, आप जाके लेक्चर्स लगाएंगे, कुछ चीज़ों को पढ़ेंगे, थोड़ा सा रिसर्च करेंगे, automatically you will start framing answers, you will be in a position to frame answers. कुछ कुछ रिसर्च करो, कुछ गूगल करो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है, give an account of Ranajit Guha's approach in जो स्टडिंग सबऑल्टर्न क्लासेस। UPSC ने पूछा है रिसेंटली दो हज़ार उन्नीस या बीस का ही सवाल है शायद, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमने अपनी बहुत सारी टेस्ट सीरीज में, कभी कोई सी क्रैश कोर्स में एटसेट्रा हमने बहुत बार डिस्कस किया, हम ये करते ही रहते हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अभी जैसे राणाजीत गुहा पूछ लिया, कभी जैसे कि हो सकता है किसी और का नाम चक्रवर्ती है, उनका नाम पूछ सकते हैं, ठीक है। एंड then उसके बाद एक छिब्बड़ हैं, उनका नाम पूछ सकते हैं, ठीक है। जो जो गायत्री स्पिवक हैं उनका नाम पूछ सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। ऐसा सिलेबस में नहीं लिखा हुआ, लेकिन हम थोड़ा थोड़ा इनके बारे में पढ़ लेते हैं। जैसे ही हम पढ़ लेते हैं कि अच्छा इनके ये आइडिया था, चाहे उस पर हमने आधा पैराग्राफ, चार लाइनें, एक पैराग्राफ पढ़ाओ, हम उसका आंसर बना सकते हैं। बस मैं ये चाहता हूँ कॉन्फिडेंस, ये वाला कॉन्फिडेंस प्रोवाइड करना, we can do that, ठीक है। Toppers have been doing it, students have been doing it, you also can do that, ठीक है। तो बस यही हमें पता होना चाहिए कि हमें कौन सा मॉडल हमने पढ़ा था अनलॉक करना है, क्या इसको हम कैसे फ्रेम करें, स्ट्रक्चर कैसे बनाएं। ऑलराइट, तो नेक्स्ट क्लास में हम इसको डिस्कस करेंगे। तो आज का हमारा वही जो छोटा सा हमारा टॉपिक ए वन और ए टू हमने डिस्कस किया, और आप अपने कमेंट बॉक्स में नीचे आके बताइए, ठीक है दोस्तों, कि कमेंट बॉक्स में बताइए कि राणाजीत गुहा का सबऑल्टर्न क्लास के बारे में आप क्या समझते हैं, क्वेश्चन का आंसर कीजिए। एंड थोड़ा इंगेजिंग बनाते हैं ना, औरों को भी आप थोड़ा जो जो थोड़ा प्रोत्साहित कीजिए कि आए आंसर बनाएं, एंड जो थोड़ा सा इनिशिएटिव है, क्योंकि जितने ज़्यादा बच्चे जुड़ेंगे उतना मजा आता है। आप शेयर भी कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ कि यस एक फ्री इनिशिएटिव चल रहा है। डेफिनेटली मैं चाहता हूं आपको यहाँ बताना कि हमारा पेड इनिशिएटिव भी है जो मेंस को लेके होता है, जिसमें हम क्वेश्चन एंड आंसर के थ्रू, ठीक है मैं फटाफट बताता हूँ, क्वेश्चन आंसर के थ्रू हम सिलेबस कवर करते हैं। दूसरा वहां पर हम कवर करने की कोशिश करते हैं थोड़ा सा जो कुछ वैल्यू ऐड टॉपिक्स, ठीक है, जिसमें वैल्यू एडिशन हो सकती है, एंड then कुछ करंट अफेयर्स भी हमने मंथ वाइज अभी कवर करना शुरू कर दिया, वो भी हम वहां पर अवेलेबल करा देते हैं ताकि रैपिडली आप थोड़ा करंट एग्जाम्पल्स भी कोट करें। एज सच उसमें से सवाल जो पूछे गए वो चांसेस are low, but लेकिन वो एग्जाम्पल्स कोट करने के लिए आपके पास मसाला आ जाता है, तो वही चीजें, ठीक है। तो एंड then अभी वैसे शुरू कर दिया हमने, जैसे अभी समरीज दे रहे हैं ऐसे ही हम समरीज भी शुरू में डाल देते हैं कि ताकि जो बच्चे हैं थोड़ा सा बस they get initiated, they get started कि मुझे कैसे शुरू करना है। तो ये हमारा पेड मॉड्यूल रहता है, सोशियोलॉजी का भी है एंड then जैसे जी एस का भी है। जी एस का तो काफी एक्सटेंसिव रहता है, question answer question answer mode में ही हम काफी चाहते हैं चीजें कवर करना, तो काफी टाइम से चला रहे हैं, बच्चों को फायदा भी होता है, काफी बच्चे जुड़ते हैं हमारे साथ, मेंस भी क्रैक करते हैं, ठीक है। मेंस लेकिन क्रैक करने में मेहनत बहुत ज्यादा लगती है, तो क्योंकि आपको एक पर्टिकुलर मोड में आना होता है ना कि अच्छा जो मैंने चीजें नहीं भी पढ़ी उसको भी अगर मुझे बात समझ आ गई कि ये पूछ क्या रहे हैं, तो मैंने इसके बारे में एग्जैक्ट नहीं पढ़ा था, but I can apply certain things, ठीक है, अप्लाई कर पाएंगे, आंसर बना पाएंगे, तो UPSC मार्क्स देता है दोस्तों, ठीक है। ट्राई कीजिए, पढ़िए जाके इसको रैपिडली जो मैंने आपको समरीज के लिए बोला, and come back to write that question. Ranajit Guha का सबऑल्टर्न क्लास वाला मुश्किल सवाल है, लेकिन why not, ठीक है, ट्राई कीजिए। UPSC पूछ चुके हैं सवाल ये मुश्किल है तो तो हमें तो ट्राई करना ही चाहिए, हम इससे मुश्किल ट्राई करेंगे। ऑलराइट, चलिए मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, and all the very best, ठीक है। हिम्मत नहीं हारनी, धीरे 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 करके आप देखेंगे परवान चढ़ते हैं सब, ठीक है, धीरे धीरे करके ही रैंक की तैयारी होती है। फर्स्ट डे में मेडल नहीं मिलेगा आपको, फर्स्ट डे में आपको कोई नहीं आके गले में पहना देगा सर आपने बहुत अच्छा काम किया, नहीं, बहुत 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 ज़्यादा दिन और रातें आपको लगानी पड़ेंगी, उसी के बाद आपको शायद कामयाबी मिले, ठीक है। डरने की बात नहीं है, मेहनत करने की बात है, डरने की बात नहीं है। ऑलराइट, चलिए मिलेंगे अगले लेक्चर में दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।